Hello friends, this is S P Singh and welcome to Smarter EveryDay. प्यारे दोस्तों, बात करेंगे B.Ed फर्स्ट सेमेस्टर या B.Ed फर्स्ट ईयर में जो आपका सब्जेक्ट है साइकोलॉजी, इसमें अधिगम का जो सिद्धांत है कोहलर का, कोहलर का अंतर्दृष्टि या सूझ का सिद्धांत, KOHLER'S INSIGHT THEORY को आज हम लोग समझेंगे। बहुत कम शब्दों में, आसान शब्दों में, बेहतरीन तरीके से इसको हम लोग इस कॉन्सेप्ट को समझ पाएंगे। ठीक है, तो यदि आप क्लास में लास्ट तक बने रहते हैं डेफिनेटली बहुत कुछ सीखने वाले हैं। बहुत सारे विद्यार्थी ऐसे हैं जो कोहलर और थॉर्नडाइक में कंफ्यूज हो जाते हैं कि ये बात कोहलर ने कही है या फिर थॉर्नडाइक ने कही है। तो देखिए, जो थॉर्नडाइक है इनका जो सिद्धांत है वो ट्रायल एंड एरर थ्योरी पर बेस्ड है, यानी कि प्रयास और त्रुटि की बात कौन करते हैं, प्रयास और त्रुटि की बात करेंगे आपके थॉर्नडाइक। ठीक है, और सूझ की बात कौन करेंगे, इनसाइट थ्योरी की बात कौन करेंगे, आपके कोहलर जो हैं। ये कहते हैं कि व्यक्ति के दिमाग में जो विचार आता है, किसी प्रॉब्लम का सॉल्यूशन आता है, वो अचानक आता है। थॉर्नडाइक कहते हैं कि हम प्रयास और त्रुटि के माध्यम से चीज़ों को सीखते हैं। चलिए इसको समझते हैं, फिर इन दोनों के बीच में हम अंतर भी समझेंगे और आइए शुरू करते हैं। देखिए, जो कोहलर का अंतर्दृष्टि या सूझ का जो सिद्धांत है ये गेस्टाल्टवाद पर आधारित है। अब अगर गेस्टाल्टवाद शब्द आया है तो यहाँ पे सबसे पहले हमें गेस्टाल्ट समझना होगा कि आखिर गेस्टाल्ट क्या है। देखिए, मीनिंग ऑफ गेस्टाल्ट। गेस्टाल्ट जो है ये जर्मन भाषा का शब्द है। हिंदी में इसके समानार्थी शब्द जैसे रूप, भाई ये तो जर्मन का शब्द हो गया ना गेस्टाल्ट। अब इसको शुद्ध भाषा में हम इसको ये भी कह सकते हैं कि रूप हो गया, किसी चीज की आकृति हो गई, या समग्राकृति। समग्राकृति का मतलब होता है किसी चीज को होल रूप में देखना, किसी चीज को संपूर्ण रूप में देखना। ठीक है, जैसे अभी आगे उदाहरण के तौर पर बात करेंगे। अतः गेस्टाल्ट का तात्पर्य संगठित अथवा पूर्ण आकृति की संरचना से है। पूर्ण आकृति की संरचना ये एक ऐसी समग्र या पूर्ण संरचना है जिसकी विशेषता का पता उसके संपूर्ण मूल्यों से पता चलता है। गेस्टाल्ट जो है, गेस्टाल्ट किसी व्यक्ति या स्थान का नाम नहीं है। ध्यान दीजिएगा, गेस्टाल्ट किसी व्यक्ति का नाम नहीं है, ना तो कोई जगह है। ये जर्मन भाषा का शब्द है जिसका अर्थ होता है पूर्ण आकार, समग्र आकृति। एग्जाम्पल के तौर पर समझ लीजिए, मान लीजिए जब हम कोई गाड़ी देखते हैं तो उसे समग्र या होल रूप से देखते हैं, ना कि उसके पार्ट्स को देखते हैं। अगर कोई गाड़ी जा रही है तो हम देखते हैं कितनी अच्छी गाड़ी है, इसका ये कलर है, है ना। हम ये तो नहीं देखते इस गाड़ी के शीशे देखो, इसके पहिए देखो, इसकी लाइटें देखो, इसका लोगो देखो, है ना, इसकी नंबर प्लेट देखो, इसके टायर किस तरीके के हैं, ये सब चीज़ें हम नहीं देखते। हम सीधा देखते हैं गाड़ी कितनी गजब गाड़ी है, देखने में अच्छी है, ये कौन सी है, ये ऑडी है, ये बीएमडब्ल्यू है, ये ये गाड़ी है, हम उसको होल रूप में देखते हैं। कोई साइकिल देखते हैं तो वो समग्र रूप में देखते हैं, ना कि ये देखते हैं कि ये साइकिल का हैंडल है, ये साइकिल के पहिए हैं, है ना, ये ये साइकिल की सीट है, ऐसा नहीं देखते। हम उसको समग्र रूप में देखते हैं, ना कि उसको पार्ट्स में। यही गेस्टाल्ट कहता है कि हम किसी चीज़ की समग्र आकृति देखते हैं, उसका पूर्ण आकार देखते हैं। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। अब जैसे किसी भी घटना या अनुभव को, समझिए पॉइंट को, किसी भी घटना या अनुभव को टुकड़ों में नहीं समझा जा सकता। हम उसको टुकड़ों में कहाँ तक समझेंगे, नहीं समझ सकते, नॉट पॉसिबल. अपितु उसे समग्र रूप में ही जाना जा सकता है। यही तो गेस्टाल्टवाद है। कोई भी घटना है, है ना, उसको टुकड़ों में आप नहीं समझ सकते जब तक कि उसका पूरा पूरी कहानी आपके सामने नहीं आ जाती उस घटना की। इस सिद्धांत के प्रतिपादक जर्मन मनोवैज्ञानिक मैक्स वर्दीमर हैं। कोफ्का और कोहलर के द्वारा इस सिद्धांत को आगे बढ़ाने का काम किया गया है। यह सिद्धांत संज्ञानात्मक कार्य पर बल देता है। किस पर? संज्ञानात्मक कार्य, आपके कॉग्निशन यानी कि आपके दिमाग, जो आपका दिमाग इसमें इन्वॉल्व होकर के काम करता है, आपका संज्ञान काम करता है, आपका दिमाग, है ना। किसी समस्या पर अचानक से दिमाग में आया समाधान सूझ द्वारा होता है। कई बार हम लोग किसी प्रॉब्लम को लेकर के सॉल्यूशन ढूंढते हैं, बहुत दिमाग लगाते हैं, सॉल्व भी नहीं होती, अचानक से खट से कोई आइडिया दिमाग में आता है और हम कहते हैं अरे ये यार इस तरीके से होगा, अब आया हमारे दिमाग में, ये ऐसे हो जाएगा। अचानक से दिमाग में कोई आइडिया आता है और घंटों की प्रॉब्लम सेकेंडों में सॉल्व हो जाती है। वो क्या है? एक संज्ञानात्मक तौर पर हमारे दिमाग में कोई विचार आया और हमने इस प्रॉब्लम को सॉल्व कर दिया, ये क्या हो गया? सूझ हो गया। सूझ, अचानक से कोई दिमाग में कोई चीज आ जाना। कोहलर के अगर प्रयोग की बात करें, एक्सपेरिमेंट ऑफ कोहलर, तो यहाँ पे जो कोहलर है वो सिर्फ सूझ पर बल देते हैं, अचानक आए हुए आइडिया पर बल देते हैं। कोहलर के प्रयोग की बात करें तो जो कोहलर हैं, इन्होंने अपना प्रयोग सुल्तान नाम के एक चिंपैंजी पर किया और इसकी कहानी ये है कि इन्होंने एक चिंपैंजी को कमरे में बंद कर दिया। कमरे में बंद करने के बाद ऊपर केले लटका दिए, ठीक है। केले लटकाने के बाद अब जब चिंपैंजी उन केलों को खाना चाहता है तो वहां तक नहीं पहुंच पाता। फिर कोहलर क्या करते हैं कि उस कमरे में एक छड़ी रख देते हैं। फिर वो जो चिंपैंजी है वो छड़ी के माध्यम से वहां तक नहीं पहुंच पाता क्योंकि लंबाई कम पड़ रही है। अब क्या करते हैं कोहलर, फिर उसमें एक बॉक्स रख देते हैं। बॉक्स रखने के बाद आप क्या देखते हैं कि जो चिंपैंजी है वो उस बॉक्स को उठा करके जो है रखता है, बॉक्स रखता है, बॉक्स के ऊपर बॉक्स रखता है, फिर छड़ी पकड़ता है और लास्ट में वो केले तक पहुंच जाता है, केले तोड़ लेता है। तो ये क्या है, उनके दिमाग में आता हुआ एक आइडिया है उस चिंपैंजी के। अब इसी पर इन्होंने अपना पूरा सिद्धांत दिया है, इसकी थ्योरी थोड़ा समझते हैं।
कोहलर ने अपना प्रयोग सुल्तान नाम के चिंपैंजी पर यानी वनमानुष पर किया। उसने चिंपैंजी को एक खाली कमरे में बंद कर दिया और छत पर कुछ केले लटका दिए। भूखा होने की वजह से चिंपैंजी उछलकर केलों को पकड़ने का प्रयास करता है, लेकिन केले ऊंचाई पर होते हैं तो ऊंचाई पर होने की वजह से चिंपैंजी केलों को नहीं पकड़ पाता है। फिर कोहलर के द्वारा वहां एक छड़ी रख दी गई। चिंपैंजी की नज़र उस छड़ी पर गई और वो केलों को तोड़ने का फिर प्रयास करता है, लेकिन दोबारा ऊंचाई की वजह से नहीं पहुंच पाता। फिर कोहलर ने वहां एक बॉक्स रखा। चिंपैंजी ने बॉक्स देखा और उस पर चढ़ करके छड़ी की सहायता से केले तोड़ लिया। तो प्रयोग के अनुसार चिंपैंजी ने जब मानसिक क्रियाएं की, जब मानसिक क्रियाएं की तभी वो बॉक्स और छड़ी का इस्तेमाल करके केलों को तोड़ पाया है। इस प्रयोग से ये निष्कर्ष निकलता है कि जब चिंपैंजी ने केले उतारे तो उसने छड़ी और बॉक्स का समग्र रूप से प्रयोग किया। सिर्फ छड़ी का प्रयोग करके केले तक नहीं पहुंच पाया, सिर्फ बॉक्स का प्रयोग करके वो केले तक नहीं पहुंच पाया जब तक वो छड़ी और बॉक्स दोनों चीजों को उसने नहीं मिला दिया। ओके, छड़ी और बॉक्स का जब तक उसने समग्र रूप में प्रयोग नहीं किया तब तक वो वहां तक नहीं पहुंचा। इसीलिए इसे गेस्टाल्ट सिद्धांत कहा गया, क्योंकि यहाँ पर समग्र रूप से चीजों को देखने पर, उनको एक साथ लाने पर ही जोर दिया गया है। कोहलर के अंतर्दृष्टि या सूझ का जो सिद्धांत है, इसकी विशेषताएं क्या है? इसकी जो करैक्टरिस्टिक्स है वो ये है, सूझ के द्वारा सीखना एक संज्ञानात्मक प्रक्रिया है, ये हमारा कॉग्निशन प्रोसेस है। अतः इस प्रकार का सीखना लाभप्रद और उपयोगी होता है, क्योंकि यहाँ पे व्यक्ति अपने संज्ञान से क्रिया करता है। सूझ के द्वारा सीखने से व्यक्ति का जो मेंटल लेवल है वो और हाई हो जाता है और उसमें सूझ का विकास अत्यंत तीव्रता से होता चला जाता है। व्यक्ति में सूझ अचानक उस समय उत्पन्न होती है, कोई आ, अचानक से कोई आइडिया उस समय आता है जब वो लक्ष्य और लक्ष्य पर पहुंचने के जितने भी उपाय हैं उनके बीच प्रत्यक्ष ज्ञानात्मक संबंधों को ठीक से समझ लेता है। इस विधि के द्वारा सीखने की प्रक्रिया यंत्रवत नहीं होती बल्कि उद्देश्यपूर्ण, अन्वेषणात्मक और सृजनात्मक होती है। यहाँ पे जो कहा गया है कि जो लर्निंग प्रोसेस है वो यंत्र के आधार पर नहीं बल्कि उद्देश्य के आधार पर होती है, एक्सप्लोरेशन, खोज के आधार पर होती है और क्रिएटिविटी के माध्यम से बच्चा लर्निंग कर पाता है। इस विधि के द्वारा सीखना स्थायी और सुस्पष्ट होता है। अतः व्यक्ति किसी एक परिस्थिति विशेष में सीखे हुए ज्ञान का उपयोग किसी अन्य परिस्थिति में कर सकने में सक्षम हो पाता है। ये इस सिद्धांत की विशेषताएं हैं। अब इस सिद्धांत के कुछ नियम भी हैं। हमने थ्योरी पढ़ ली, अब यहाँ पे गेस्टाल्टवाद के कुछ नियम हैं। ठीक है, गेस्टाल्टवाद के जो, या इसको हम पूर्ण आकारवाद भी कहते हैं, इसके नियम क्या हैं? देखिए, अंतर्दृष्टि अथवा सूझ गेस्टाल्टवाद के मूल में निहित होती है और इस सूझ की कसौटी किसी क्षेत्र की संपूर्ण व्यवस्था के संदर्भ में समस्या के पूर्ण निराका-, निराकरण का अभिव्यक्त होना ही है। गेस्टाल्टवाद के प्रमुख नियम आपके सामने। एक तो पहला जो नियम है वो कहता है संरचनात्मकता। संरचनात्मकता का मतलब होता है लॉ ऑफ कॉन्ट्रास्ट, यानी कि स्ट्रक्चर। इसमें क्या कहा गया है, गेस्टाल्टवाद में सीखने की प्रक्रिया को उस समय पूरा माना जाता है जब अधिगम प्रक्रिया का निश्चित स्वरूप अभिव्यक्त होता है। इसका तात्पर्य यह है कि समग्र हमें सबसे पहले दिखाई देता है। आज यदि किसी कार को आपने देखा तो पूरी कार आपको पहले दिखाई देगी। जब आप बहुत क्लोज या बहुत डीपली उसको समझना चाहेंगे, देखना चाहेंगे, तभी आप उसके पार्ट्स पर नजर डालेंगे। उसके विशेष अंशों की ओर ध्यान बाद में जाता है, पहले हम उसको समग्र रूप में देखते हैं। ओके, नेक्स्ट है हमारा समानता, जिसको हम लॉ ऑफ सिमिलरिटी कहते हैं। इस नियम के अकॉर्डिंग जो वस्तुएं समान आकार की होती हैं, समझिए पॉइंट को, लॉ ऑफ सिमिलरिटी क्या कहता है, इस नियम के अकॉर्डिंग जो वस्तुएं समान आकार की होती हैं, सूझ में उनका पूर्ण आकार रूप उसी प्रकार का होता है। सूझ में क्या होता है, जो दिमाग में हमारे आइडिया विचार आता है उसमें उनका पूर्ण आकार रूप उसी प्रकार का होता है। ये समानता किसी भी प्रकार की हो सकती है, जैसे आकार, रंग, चमक, इन सब के आधार पर उनमें समानता हो सकती है। यही कारण है कि समान विचार आसानी से जुड़ जाते हैं। जब समान विचार होते हैं या समान विचार वाले जब दो लोग होते हैं तो उनमें दोस्ती जल्दी हो जाती है और लंबी चलती है, है ना। यहीं से समझ लीजिए। तो किसी की फ़ोटो देखकर उसकी याद पुनः ताज़ा हो जाती है और उससे जुड़ी बातें, वस्तुएं भी याद आने लगती हैं, क्योंकि उसके साथ हमारे विचार मिले जुले हैं। ठीक है, फिर है समीपता, जिसको हम लॉ ऑफ प्रॉक्सिमिटी भी कहते हैं। लॉ ऑफ प्रॉक्सिमिटी कहता है इस नियम के अनुसार उद्दीपक के वे अवयव जो एक दूसरे के समीप होते हैं वे समीपता के कारण उपसमूहों में संगठित हो जाते हैं और व्यक्ति इन्हें एक समूह के रूप में आसानी से देख भी सकता है। उदाहरण के तौर पर एक त्रिभुज अथवा वृत्त की समीपता का उदाहरण इसी नियम पर आधारित होता है। नेक्स्ट है हमारा समापन। समापन जो रूल है इसका वो क्या कहता है, जिसको लॉ ऑफ क्लोजर भी कहते हैं। इस नियम के अनुसार हमें किसी एक ही समस्या पर ध्यान लगाना होता है, क्योंकि किसी उद्दीपक के दूसरे से घिरे हुए अवयवों का समूहीकरण हो जाता है। कहता है कि किसी उद्दीपक के दूसरे से घिरे हुए जो अवयव होते हैं उनका समूहीकरण हो जाता है, यानी कि वो एक ग्रुप में हो जाते हैं। नेक्स्ट जो नियम है वो है निरंतरता का। निरंतरता का नियम यानी कि लॉ ऑफ कंटिन्यूटी कहता है कि इस नियम के अकॉर्डिंग उद्दीपक के जिन अवयवों में निरंतरता होती है वे आसानी से संगठित हो जाते हैं और व्यक्ति इन्हें एक उद्दीपक के रूप में ही देखता भी है। वे अनुभव जो एक के बाद एक एकत्रित होते रहते हैं, एक के बाद एक कलेक्ट होते रहते हैं, आसानी से एक दूसरे की याद दिलाते रहते हैं क्योंकि एक दूसरे से जुड़े हुए हैं। उदाहरण के तौर पर पके हुए आम को देख करके उसके मीठे स्वाद का आभास होना, ये क्या है, ये पूर्णाकारवाद जो है इसके कुछ नियम हैं। अब एक क्वेश्चन और समझ लीजिए, जैसे सूझ और प्रयास तथा त्रुटि के द्वारा सीखने में अंतर क्या है। देखिए प्रयास और त्रुटि की बात कौन करते हैं, मैंने शुरुआत में आपको बताया था। प्रयास और त्रुटि की बात करते हैं थॉर्नडाइक। सूझ की बात कौन करते हैं, सूझ की बात जिसको हम पढ़ रहे थे अभी कोहलर करते हैं। ठीक है, अब इसमें क्या है, देखिए प्रयास और त्रुटि विधि में क्या है कि शारीरिक कुशलता पर अधिक बल दिया जाता है। जब आप फिजिकली स्किल्ड स्किल्ड होंगे तो आप बार बार प्रयास करेंगे, एफर्ट करेंगे, आपसे गलती होगी, फिर आप सीखेंगे। और गति क्रियाओं को प्रमुखता दी जाती है। परंतु सूझ विधि जो है ये मानसिक क्षमता पर आधारित है, ये मेंटली, इसमें मेंटल प्रोसेस होता है जिसके कारण बुद्धि पर अधिक बल जाता है। जब बुद्धि आपकी तेज होगी, आप बुद्धि पर ज़्यादा दबाव जोर डालेंगे तो आपके दिमाग में कोई ना कोई विचार आएगा, जिसके फलस्वरूप इसमें मानसिक क्रियाओं की प्रमुखता रहती है। प्रयास और त्रुटि के द्वारा सीखने में प्राणी परिस्थिति को नहीं समझ पाता। जब एफर्ट और एरर करेगा, यानी कि प्रयास करेगा, ट्रायल करेगा, एरर होगी, गलती होगी, तो इसमें प्राणी परिस्थिति को नहीं समझ पाता है, परंतु सूझ के द्वारा सीखने में उसे अच्छी तरह समझता है। प्रयास और त्रुटि विधि में समस्या का समाधान सभी शारीरिक भागों के नियोजन के द्वारा संभव होता है, जबकि सूझ विधि में सीखना प्रत्यक्षीकरण पर निर्भर करता है। प्रयास और त्रुटि विधि में लक्ष्य की प्राप्ति अचानक होती है, अचानक से दिमाग में कोई आइडिया आया, प्रॉब्लम सॉल्व हो गई, आप अपने लक्ष्य तक पहुंच गए, अतः सीखना भी अचानक होता है। परंतु सूझ विधि द्वारा सीखना नियोजित ढंग से होता है। चलिए, प्रयास और त्रुटि मंद बुद्धि व धीमी गति से सीखने वाले बालकों के लिए अधिक उपयुक्त है कि भाई जो मंद बुद्धि के बच्चे हैं वो बार बार बेचारे प्रयास करते रहेंगे करते रहेंगे और फिर अपने लक्ष्य तक धीरे धीरे पहुंच ही जाएंगे। सूझ विधि जो है प्रतिभाशाली और तीव्र बुद्धि बालकों के लिए उपयोगी होती है। प्रयास और त्रुटि विधि को अपेक्षा प्रयास व त्रुटि विधि की अपेक्षा शैक्षिक दृष्टि से सूझ विधि की उपयोगिता अधिक है। ओके, क्योंकि प्रयास और त्रुटि विधि जो है ये लंबी चलती है, इसमें बार बार बच्चा एफर्ट करेगा, गलती करेगा। यहाँ पे आप दिमाग पर जोर डालेंगे, मेंटली जो है क्रियाएं करेंगे और आपके दिमाग में कोई ना कोई विचार आएगा, आपकी प्रॉब्लम सॉल्व होगी, आप अपने लक्ष्य तक पहुंच जाएंगे। तो ये हमारे यहाँ ये डिफरेंस हो गया प्रयास और त्रुटि जो सिद्धांत है तथा सूझ का सिद्धांत, दोनों में डिफरेंस हो गया। तो इस तरीके से हमने कोहलर का सिद्धांत भी समझा, कोहलर के सिद्धांत की जो विशेषताएं हैं उनको समझी और जो गेस्टाल्टवाद पूर्णाकारवाद है उसके नियम भी हमने समझ लिए। ठीक है, अब जो नेक्स्ट क्लास रहेगी उसमें हम अधिगम, गेने का जो अधिगम है, लर्निंग थ्योरी ऑफ गेने है, इसको समझेंगे। ठीक है, क्लास कैसे रही कमेंट करके जरूर बताइएगा और नोट्स के लिए आप फटाफट जो नंबर आपको दिया गया है यहाँ पे देखिए, आप स्क्रीन पे देख पा रहे होंगे, इस नंबर पे व्हाट्सएप मैसेज के थ्रू आप नोट्स की इन्फॉर्मेशन ले सकते हैं। Thank you so much, मिलते हैं बहुत जल्दी नेक्स्ट क्लास में।